हेलो गाइस, अगर तो आपने इस वीडियो को क्लिक कर दिया है तो IPU Choice Filling से रिलेटेड आपके सारे डाउट्स कवर हो जाएंगे। अगर एंड तक देख गए तो यार Choice Filling भी खुद करके ले जाओगे, आपको कहीं भी जाने की नीड नहीं पड़ेगी, राइट। सबसे पहला इंपॉर्टेंट डाउट, हर साल में यही सेम डाउट आता है, क्या सर मैं आईपीयू में जो लोअर कॉलेजेस हैं, लोअर कॉलेजेस में मुझे कंप्यूटर साइंस मिल रही है, बड़े इजीली मिल रही है, मैं उनको फिल कर दूं, है ना। तो यार कुछ ऐसे कॉलेजेस हैं आईपीयू में जिसको लेने का कोई मतलब नहीं है, ये आपको भी पता है, मैं उसका नाम नहीं लूंगा। कुछ ऐसे कॉलेजेस ऐसे भी हैं जो कि एकेटीयू Counselling में पार्टिसिपेट करते हैं और वो आईपीयू में भी पार्टिसिपेट करते हैं, और एकेटीयू में 8 लाख 9 लाख rank पे बच्चों को वो कॉलेज मिल जाते हैं, 10-10 लाख rank पे बच्चों को मिल जाएगा। उसमें सीएससी की सीट्स खाली रहती है, लेकिन आईपीयू में कट ऑफ जो है 80,000 85,000 तक चला जाता है फर्स्ट राउंड के अंदर। तो बच्चे क्या करते हैं, बच्चों को आइडिया ही नहीं होता यार कि वो लोअर कॉलेजेस को वो फिल कर देते हैं, प्रायोरिटी देते हैं, और होता क्या है, आपको वो लोअर कॉलेज अलॉट हो जाता है। अब जैसे ही वो लोअर कॉलेज आपको अलॉट होता है, सबसे पहले तो आपको 40,000 रुपीज आपको सीट एक्सेप्टेंस फी पे करनी होती है, है ना। अगर वो नहीं करोगे तो फिर पूरे Counselling से ही आप बाहर हो जाओगे। तो यहाँ पे Choice Filling के समय पे हमें बड़ा अवेयर रहना है यार कि कभी भी हमें उन लोअर कॉलेजेस को फिल नहीं करना है जिनकी सीट्स जो है आईपीयू Counselling के ऊपर खाली रहती है। और ये कॉलेजेस यार 5 6 7 8 ऐसे नंबर में है, आपको भी पता होगा वो कॉलेजेस कौन कौन से हैं, मैं नाम नहीं लेना चाहता हूँ, ठीक है। अब टॉप कॉलेज की बात करें यार तो टॉप कॉलेज सबको पता है, यूएसआईसीटी, मेट, एमएसआईटी, डीपीआईटी, भारतीय विद्यापीठ, है ना, अखिलेश दास, तो इस तरह के जीटीबीआईटी, है ना, इस तरह के कॉलेज, विप्स, है ना, ये अच्छे कॉलेजेस हैं, इनको आप प्रेफरेंस दे सकते हो, राइट। यूएसएआर हो गया, गवर्नमेंट कॉलेज है। तो उसके अलावा जो कॉलेजेस हैं, क्या मुझे Choice Filling में डालने चाहिए, और डालने चाहिए तो मैं कहाँ तक डालूं, क्या ब्रांच रखूं, तो इसके ऊपर काफी ज्यादा आपको विशेष ध्यान रखना है। उसको लो भैया तो एट your own risk लो। एक तो कॉलेजेस जो है वो ग्रेटर नोएडा, नोएडा रीजन में पढ़ेंगे, राइट। एक आईपीयू में होने के बाद आप हरियाणा में पढ़ रहे हो, दिल्ली में जाने के बाद, तो ये आपको डिसाइडिंग फैक्टर चूज करना है Choice Filling से पहले। तो Choice Filling में ही बच्चे घबरा जाते हैं, हड़बड़ा जाते हैं और वो लोअर कॉलेज को फिल करते हैं। तो देखो Choice Filling पोर्टल आपका कुछ इस तरीके से दिखेगा, है ना। यहाँ पे आपको Choice Filling दिख रही होगी, आपका आ जाएगा। तो अब यह फिल कैसे करना है, एक बच्चे का मैं डेमो दिखाऊंगा जो कि हमारे पास लास्ट ईयर का स्टूडेंट है, जेई का रोल नंबर भी देख सकते हो, और जो है वो अभी भारतीय विद्यापीठ के अंदर पढ़ रहा है, राइट। तो मैं बताना चाहूंगा उसको अब किस तरीके से उसकी Choice Filling हमने प्रिपेयर की थी लास्ट ईयर, उस पर थोड़ा सा मैं बताऊंगा किस तरीके से प्रेफरेंस हम लोग देते हैं। जैसे यहाँ पे आपका टेबल है, तो यहाँ पे चॉइस नंबर 1 हमने किसको दिया है, राइट, और इस तरीके से हम लोग उसको सेट करके चलते हैं। तो डिपेंड करता है कि बच्चा प्रेफरेंस में चाहता क्या है, उसी हिसाब से हम इसको अरेंज करेंगे। जैसे इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी हो गया तो कंप्यूटर साइंस ड्यूअल डिग्री के नीचे यूएसआईसीटी के नीचे आ रहा है, राइट, है ना। अब महाराजा अग्रसेन का यहाँ पे सीएससी आ रही है, अब यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक्स आ रही है यूएसआईसीटी की, तो ये आपको देखना पड़ेगा यूएसआईसीटी की इलेक्ट्रॉनिक्स को मैं कहाँ प्रेफरेंस दूं, इसी मुझे चाहिए कि नहीं चाहिए। कई बच्चे होते हैं मुझे इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन नहीं चाहिए, बट यूएसआईसीटी ब्रांड कॉलेज है, वहां पे ईसी लिया जा सकता है, राइट। तो उसी हिसाब से आपको प्रेफरेंसेस सेट करनी होती है।
Computer science engineering shift two को कहाँ रखूं? अब बहुत डाउट है सर, शिफ्ट वन क्या है, ये पे कंप्यूटर साइंस शिफ्ट वन क्या है, ठीक है ना, शिफ्ट वन क्या आता है, शिफ्ट टू क्या आता है, राइट। क्या दोनों अलग अलग शिफ्ट हैं? तो ऐसा कुछ भी नहीं है यार, शिफ्ट वन जो है शिफ्ट टू दोनों बराबर है, दोनों में कोई डिफरेंस नहीं है, ये बस कहने की बातें हैं। शिफ्ट वन का कट ऑफ पैंसठ हजार जाएगा तो शिफ्ट टू का कट ऑफ एटी फाइव थाउजेंड तक चला जाता है। तो जो समझदार होता है उसको पता है कि शिफ्ट टू में भी सेम चीजें हैं, सेम बच्चे पढ़ रहे हैं, और हमारे तो बहुत सारे बच्चे पढ़ रहे हैं, राइट। तो बहुत सारे बच्चों को पता है कि यार शिफ्ट टू भी हुआ ना, एटी फाइव थाउजेंड पे तो मिल रहा है, तो उसको भी प्रेफरेंस दो भैया, है ना। और उसी हिसाब से जो आपको अदर प्रेफरेंसेस हैं, फॉर एग्जाम्पल अभी मैं बताता हूँ, जैसे कंप्यूटर साइंस टेक्नोलॉजी हो गई, सीएसटी ब्रांच हो गई, तो सीएसटी जो है महाराजा अग्रसेन की, ये भी एक डिसेंट ब्रांच है, राइट। इसको आपको सीएससी के नीचे प्रेफरेंस देना है, है ना, सीएससी से ऊपर प्रेफरेंस नहीं देना है। आईटी कहाँ देना है, तो ये सब डिपेंड करता है यार आपके अपने पर्सनल एक्सपीरियंस पे कि आपको कौन सा ब्रांच चाहिए। कुछ लोग स्पेशलाइजेशन नहीं लेना चाहते, कुछ लोग लेना चाहते हैं, उसकी प्रायोरिटी ईसी, कुछ लोग टॉप कॉलेज में लेना नहीं चाहते, उनको कंप्यूटर साइंस लोअर कॉलेज में चलेंगे, बट ईसी वो टॉप कॉलेज में नहीं लेंगे, इलेक्ट्रिकल नहीं लेंगे, मैकेनिकल नहीं लेंगे। तो Choice Filling को भी आपको विशेष ध्यान रखना है, और विशेषतर यार ये जो लोअर कॉलेज है उनको Choice Filling में डालने की जरूरत नहीं है। पहला डिसएडवांटेज फोर्टी थाउजेंड रुपीज आपको इमीडिएटली पे करना पड़ता है जैसे ही सीट अलॉट होगी, नहीं पे करोगे तो आपको ऐसे ही बाहर कर दिया जाएगा। और लोअर कॉलेज की मैं गिनती बता देता हूँ, साठ, सत्तर, नब्बे, अस्सी, सौ सीटें लास्ट में खाली जाती हैं, ठीक है। तो पहले ही बच्चा परेशान होता है उन कॉलेज को लेके, और बाद में वो सीट छोड़ता है, तो उस केस में चालीस हजार रुपए का नुकसान भी सहता है, और उसकी जो Choice Filling होती है उसकी वजह से लोअर कॉलेज की वजह से वो इम्पैक्ट भी पड़ती है बहुत बड़ी, राइट। तो प्रिसाइज Choice Filling करो, अच्छी Choice Filling करो और बेस्ट कॉलेज को अपनी Choice Filling के अकॉर्डिंग डालो। यार आपको फिर भी हमारी हेल्प लग रही है कि Choice Filling में सर आप हमारी हेल्प कर सकते हैं क्या, है ना, और क्या प्राइस आपका होगा। तो अगर बस आपको Choice Filling में हमारी हेल्प चाहिए तो यार बस फोर डबल नाइन के अंदर नॉमिनल प्राइस के अंदर आपकी Choice Filling हम करेंगे, राइट। अब सर Choice Filling आप फ्री में क्यों नहीं दे देते? तो देखो बिल्कुल हम Choice Filling फ्री में दे सकते हैं, लेकिन यार उसमें ऑर्डर आपके हिसाब से नहीं होगा, राइट। आपको जो ब्रांचेस चाहिए, आपको जो स्पेशलाइजेशन वाली सीट्स चाहिए, वो डिसाइड होता है कि आपकी प्रायोरिटी क्या है, उसी हिसाब से काउंसलर जो है Choice Filling को अरेंज रीअरेंज कर सकता है, राइट। तो ये फोर डबल नाइन के अंदर यार हम लोग आईपीयू की कंप्लीट Choice Filling आपको देने वाले हैं। लाइव Choice Filling आपके सामने काउंसलर तैयार करेगा, एक घंटे का आपका कॉल सेशन होगा, इसमें आप या आपके पेरेंट उसको ज्वाइन कर सकते हैं और उसी समय जो है आपकी Choice Filling हम लोग प्रिपेयर कर रहे होंगे आपके rank के अकॉर्डिंग, और उसी समय लाइव ही आपकी Choice Filling हम लोग भेज देंगे, जिसको एज इट इज आपको करना है। यार घबराने की जरूरत नहीं है, अगर आप आउटसाइडर हो, आइडिया नहीं है उन लोअर कॉलेज के बारे में, उसको मत भरो, है ना। आफ्टर फोर इयर्स यार आपकी डिग्री इंपॉर्टेंट नहीं है, आपका प्लेसमेंट भी इंपॉर्टेंट है। तो that's we do in that counselling mini support कि हम आपके प्लेसमेंट को भी ध्यान रखते हुए उस Choice Filling में ऐसे ही कॉलेज ऐड करेंगे जो आपके लिए इफेक्टिव हो, राइट। और सर Choice Filling तो आप मुझे बता दोगे, उसके अलावा क्या? तो उसके अलावा जितनी भी Counselling है यार उसमें सबके चांसेस आपको भेज देंगे कि आईपीयू के अलावा भी कुछ अच्छा मिल सकता है तुमको, अगर मिल सकता है तो वो प्रेफरेंस लिस्ट पूरी पूरी आपके पास होगी, जिससे मैक्सिमम एडवांटेज आप लोग ले पाओगे, है ना। तो Choice Filling यार लाइव काउंसलर आपके सामने कर रहे होंगे, बता रहे होंगे, और फिर आप जो जो बोलोगे कि मुझे सर इलेक्ट्रॉनिक्स नहीं चाहिए, मुझे कंप्यूटर साइंस एआई चाहिए, मुझे प्रेफरेंस ये है, मैं इसको यहाँ पे चाहता हूँ, तो उसी हिसाब से मॉडिफाई करके आपको हम Choice Filling ईमेल पे सेंड कर देंगे। और उसके अलावा जितनी भी चीजें हैं, है ना, अदर Counselling की डेटा, जैसे जोसा में क्या मिल रहा है, सीसा में क्या मिल रहा है, जैक चंडीगढ़ में, आईपीयू में, है ना, यूपीटीयू में क्या मिल रहा है, अदर Counselling में 18 टू 20 Counselling जो हम लोग कंडक्ट करते हैं उसमें आपको जो मिल रहा है वो भी हम फ्री में ही देने वाले हैं 499 के अंदर। तो यार जल्दी से एनरोल कर दो। यहाँ पे कुछ स्टूडेंट ये भी सोच रहे होंगे कि सर पूरी Counselling अगर हम हैंड होल्ड प्रोसेस से जाना चाहते हैं, हमें एक ऐसा मेंटर चाहिए जो यार पकड़ के हमें शुरू से लेके अंत तक लाके दिला दे और गारंटी लेता हो कि आपको हम ये सीट दिला के देंगे Counselling से। तो उसके लिए भी हमारे पास प्रावधान है, उसके लिए भी डिस्क्रिप्शन में लिंक अवेलेबल है। बट मैं ये नहीं चाहता यार कि कोई गलती करे और किसी भी बच्चे को यार Choice Filling अगर फ्री में भी चाहिए तो Choice Filling यार अवेलेबल मैं कर दूंगा, लेकिन वह प्रॉब्लम है, बड़ी प्रॉब्लम है। प्रॉब्लम यह है कि जनरलाइज Choice Filling होनी चाहिए ना, जनरलाइज नहीं होनी चाहिए। Choice Filling आपकी rank के अकॉर्डिंग होनी चाहिए, है ना। सारे चॉइसेस भरने का फायदा नहीं है भैया, चॉइसेस बहुत स्मूथली भरे जाते हैं तभी मैक्सिमम एडवांटेज Counselling के अंदर लिया जाता है, ठीक है। तो इस चैनल पे जो भी डाउट बन रहा हो, जो भी क्वेरी आ रही हो जरूर से आप लिखो, उसका हम लोग विशेष रिप्लाई करेंगे। और 499 अवेल करने के लिए डिस्क्रिप्शन लिंक में दिया हुआ है। कितनी देर में रिस्पॉन्स आएगा सर, कैसे कैसे क्या होगा, आप जब इनरोल करोगे उसके विद इन 24 आवर्स के अंदर आपकी Choice Filling हम करवा देंगे, इसकी पूरी पूरी जिम्मेदारी हमारी है। तो जितने लोगों की Counselling की टीम है ऑलरेडी प्रिपेयर कर ली गई है, जिससे कोई बच्चे को डिले फेस ना करनी पड़े हमारी तरफ से, राइट। तो उसका भी डिस्क्रिप्शन में लिंक अवेलेबल है, कनेक्ट कर सकते हो। कनेक्ट नहीं भी करना है तो गलती मत करना जोश जोश में कि लोअर कॉलेजेस लोअर ब्रांचेस को सेलेक्ट कर लो और फोर्टी थाउजेंड रुपीज भी पे कर दो, और बाद में पता चले कि वो सीट भी नहीं लेनी है, फोर्टी थाउजेंड भी गए, अदर कॉलेज के ऑप्शन भी गए, और जहां पार्टिसिपेट कर सकते थे वो भी चला गया। माइंड को इस तरह से तैयार करो यार कि मैक्सिमम चीजें हमें विशेष तरीके से ध्यान देनी है, ठीक है। तो एट ईयर्स का एक्सपीरियंस है, 499 के अंदर ही प्रोवाइड कर रहा है, तो ऐसा नहीं होगा कि तुम लोग कोई भी गलती कर दोगे, राइट, ठीक है। Thank you so much guys for watching this video. Channel को सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन को प्रेस रखना, क्योंकि बहुत सारे अपडेट आईपीयू से अभी से लेके स्पॉट राउंड तक तुमको बताता रहूंगा, हर एक चीज गाइड करता रहूंगा, जैसे गलती तो तुम लोग बिल्कुल मत करो। है प्रीमियम मेंबरशिप लेनी है नहीं लेनी है कोई फर्क नहीं पड़ता, बस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके रखना, क्योंकि एक इंफॉर्मेशन आपके लिए नए कॉलेजेस के द्वार जो है वो खोल देने वाला है। Thank you so much.